Hey guys welcome back brand another video मैं हूं अजय, आप देख रहे हैं MLM Rojgarr. दोस्तों, इस दुनिया के अंदर कार्बन पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है। उस चीज़ को कम करने के लिए और उस चीज़ के अंदर लोगों को जागरूक करने के लिए एक ऐसा क्रिप्टो करेंसी के अंदर कॉन्सेप्ट आया है जो कि लोगों को जागरूक करने के साथ साथ उन्हें मोटिवेट करता है कि आप कार्बन पॉल्यूशन कम कीजिए और उसे सोलर प्लांट एनर्जी के अंदर जो कि फ्री की एनर्जी है उसमें प्रमोट करते हैं। इसके अलावा ट्री प्लांटिंग यानी पौधारोपण में भी ये सक्षम है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने वाला हूं TGW के बारे में, जिसका मतलब है the green world के बारे में, जो कि क्रिप्टो करेंसी और नेचर को मिलाता है। दोस्तों यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी या फिर TGW के बारे में बात करें तो ये ग्राउंड ब्रेकिंग इनोवेटिव फोकस्ड है जो कि रिड्यूसिंग करेगा कार्बन एमिशंस को। और दोस्तों यहाँ पर एड्रेसिंग करता है क्लाइमेट चेंज को, जो कि यूटिलाइज होगा क्रिप्टो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के माध्यम से। तो यहाँ पर इनके विजन और मिशन की बात करें, कमिटमेंट की बात करें तो इनका सबसे स्ट्रॉन्ग विजन मिशन कमिटमेंट है। दोस्तों ये green world को प्रोत्साहन करते हैं, यानी ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। ग्लोबल जो वार्निंग है वातावरण को लेकर उसे कम करने के लिए ये प्रोत्साहन करते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जितने ज्यादा लोग पेड़ लगाते हैं उस हिसाब से उन्हें रिवॉर्डेड दिया जाता है, यानी airdrop दिया जाता है। और इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर बहुत अच्छा इनकम होने वाला है। दोस्तों इनका गोल यही है कि ये अवेयरनेस फैलाएंगे, पब्लिक नॉलेज आ सके उनको कि एनर्जी, सोलर एनर्जी और ट्री प्लांटिंग के माध्यम से कितने बेनिफिट मिलने वाले हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक ग्रीन प्रैक्टिस करवाया जाए, यहाँ पर दोस्तों सस्टेनेबल नेटवर्क भी एक बिल्ड किया जाएगा। वही दोस्तों यहाँ पर फोकस इकोसिस्टम, यहाँ पर इस तरह से अगर हम बात करने लगे तो बहुत बड़ा वीडियो हो जाएगा। हम शॉर्ट में समझते हैं कि ये एक ऐसा सिस्टम बिल्ड करने वाले हैं जिसके माध्यम से आप सभी को इनकम भी प्राप्त होगा और पॉल्यूशन free world के अंदर रहने का भी मौका मिलेगा और फ्री में सोलर एनर्जी भी प्राप्त की जा सकती है। दोस्तों वही बात करते हैं क्रिप्टो करेंसी के बारे में, तो आप सभी जानते हैं कि क्रिप्टो करेंसी 2009 में डेवलप किया गया था। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर ये क्रिप्टो करेंसी के अंदर अपने खुद को token को प्रमोट कर रहे हैं जो कि TGW के नाम से होगा, जिसके माध्यम से भी आपको इनकम होने वाली है। दोस्तों blockchain technology, decentralise mining, validation या फिर इन बारे में हम बात नहीं करेंगे क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। हम बात करते हैं इनके टोकनॉमिक्स के बारे में। दोस्तों token का नाम है TGW, decimal 18 use किया गया, स्टैंडर्ड बीप 20 है। token का टोटल सप्लाई 510 मिलियन का रखा गया है और सितंबर 2024 के अंदर इसे लॉन्च करने की सोची जा रही है। token की वैल्यू 251 USDT रखा जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं token डिस्ट्रीब्यूट के बारे में, तो यहाँ पर अलग-अलग प्रकार से token को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है जिससे कि एक यूटिलाइज तरीके से काम किया जा सके।
जिसके अंदर इकोसिस्टम के अंदर 20 परसेंट, पंद्रह percent marketing and airdrop के लिए, 15 परसेंट स्टेकिंग यील्ड के लिए, 10 percent founder and every early investor के लिए, 10 परसेंट सोशल मीडिया एम्बेसडर के लिए, साढ़े सात परसेंट स्ट्रेटेजी बिजनेस पार्टनरशिप के लिए और पाँच परसेंट लीगल कंप्लेंट्स के लिए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर पाँच परसेंट क्रूज फंड के लिए, साढ़े चार परसेंट डेवलपमेंट टीम के लिए, तीन परसेंट रिवॉर्ड के लिए, दो परसेंट अर्ली लिक्विडिटी के लिए, दो परसेंट चैरिटी के लिए, zero point seven five percent LP reward के लिए और zero point two five percent advisory के लिए ये डिस्ट्रीब्यूट और निकाला गया है। वही बात कर लेते हैं रोड मैप के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर अगस्त के फोर्थ वीक के अंदर बीप ट्वेंटी टोकन को लॉन्च किया गया है। इसी के अलावा सितंबर फर्स्ट वीक के अंदर इन ये अपना 2024 के फर्स्ट आईसीओ लॉन्च करेंगे। 2024 के सितंबर सेकंड वीक के अंदर कम्युनिटी को बिल्ड करने की स्ट्रेटेजी बनाने वाले हैं। और इसके अलावा दोस्तों 2024 के अंदर बीएससी स्कैन का लोगो वेरीफाई होगा थर्ड वीक के अंदर सितंबर के अंदर। सितंबर फोर्थ वीक के अंदर token mix tokenomics address verifying होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बाकी के अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और बाकी का रोड मैप आप देख सकते हैं, जो कि इन्होंने हर एक तरीके से दिया गया है कि ये क्या-क्या करने वाले हैं, जिसके अंदर ये सेंट्रलाइज एक्सचेंज लॉन्च करेंगे, TGW gaming, TG AI bot, TG green world blockchain, TG NFT और टीजी मल्टी ब्लॉकचेन ब्रिज बनाएंगे। और इसके अलावा भी बहुत सी स्ट्रेटेजी है जो कि कमिंग सून के अंदर इन्होंने रखी है। दोस्तों बात करते हैं कि जो भी इनके टोकन है वो पैनकेक स्वैप और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू ही बाइंग होती है। दोस्तों सपोज that यहाँ पर एक एग्जांपल दिया है कि हंड्रेड डॉलर का बाइंग होता है तो ऑटोमेटिक थर्टी परसेंट जो कि बाइंग स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट से होगा और तीस डॉलर का फंड ऐड होकर ऑटोमेटिक TGW liquidity pool के अंदर चला जाएगा, यानी टोटल साठ परसेंट लिक्विडिटी पूल के अंदर चला जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर तीस परसेंट इंश्योरेंस वॉलेट के अंदर जमा होता रहता है। फ्यूचर में जब भी कभी कॉइन का प्राइस नीचे गिरता है क्रिप्टो करेंसी की न्यूज की वजह से या फिर कोई फंड आता है, उस केस के अंदर हर महीने दस परसेंट फंड को निकाल कर और ऑटोमेटिक लिक्विडिटी पूल के अंदर ऐड कर दिया जाता है। तो उस केस के अंदर इस फंड को यूज करके सिस्टम को, कॉइन के प्राइस को और जो भी फंड है उसको मेंटेन किया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पर 10% डेवलपमेंट टीम के लिए तो जाते हैं। दोस्तों इस तरह से यहाँ पर 100% टोकन का बाइंग होता है और इस तरह से ये डिस्ट्रीब्यूशन चलता है। बात करते हैं airdrop के बारे में, तो staking bonus, booster airdrop, referral airdrop, structure airdrop और airdrop रिवॉर्ड, जिसे हम टाइप्स ऑफ इनकम भी बोल सकते हैं। सबसे पहले इनकम की बात करें जो कि स्टेकिंग बोनस है। दोस्तों यहाँ पर आपकी अलग-अलग स्लैब बनाई गई हैं, अलग-अलग पैकेजेस बनाए गए हैं और सबसे खास बात यह है कि आप जिस भी स्लैब के अंदर आते हैं, जितना भी टोकन बाय करते हैं उसका 200% आपको टोकन मिलने वाला है। सपोज that आप तीस डॉलर से लेकर एक सौ निन्यानवे डॉलर की बाइंग करते हैं तो आप मंथली अनस्टेक आपके टोटल token का सिक्स परसेंट कर सकते हैं और आप सिक्स परसेंट वाले स्लैब के अंदर आते हैं। और स्टेक token आपका हंड्रेड परसेंट होगा, स्टेकिंग बोनस आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा, यानी टोटल आपको दो सौ परसेंट token मिलने वाला है। तो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल भी समझाऊंगा जो कि नेक्स्ट स्लाइड के अंदर होगा। तो डॉलर से लेके एक चार सौ निन्यानवे डॉलर का बाइंग करते हैं, सात परसेंट आप अनस्टेक कर सकते हैं मंथली, दो सौ परसेंट आप token ले सकते हो। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर आप दस हजार डॉलर या फिर इससे अबव भी लगा सकते हैं और आप छह परसेंट से लेके बारह परसेंट तक की स्लैब में आ सकते हैं और छह परसेंट से लेकर बारह परसेंट मंथली अनस्टेक कर सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि स्टेकिंग बोनस के अंदर मैं आपको एक एग्जांपल देने वाला हूं। एग्जांपल समझ गए तो आप इस कॉन्सेप्ट को समझ जाएंगे। वो किस तरह से दोस्तों, यहां पर मान के चलिए कि आप दो हजार डॉलर के token खरीदते हैं और एक token का वैल्यू आधा डॉलर है, तो उस हिसाब से आपको लगभग चार हजार token मिलने वाले हैं। लेकिन आपको यहां पर बोनस के तौर पे, जिसे हम स्टेकिंग बोनस बोलेंगे, उसके तौर पे चार हजार token free मिलेंगे। तो टोटल आप आठ हजार token प्राप्त करने वाले हैं दो हजार डॉलर की वैल्यू के अनुसार। दोस्तों यहां पर दो हजार डॉलर का अगर आप दस परसेंट की स्लैब में आते हैं, जब आप बाय करेंगे तो दस परसेंट वाली स्लैब में जाएंगे तो आपको दो सौ डॉलर के वैल्यू के token को अनस्टेक करने का मौका मिलता है हर महीने। यहां पर दोस्तों एक टेबल दिया गया है, उसे आप ध्यान से समझिएगा वो किस तरह से काम करने वाली है। दोस्तों जैसे ही आपने स्टेकिंग कर दिया तो पहले महीने आपको दो सौ डॉलर की वैल्यू का अनस्टेक होना है। और दोस्तों यहां पर कॉइन का प्राइस मान के चलिए आधा डॉलर चल रहा है, तो आपको इसका डिवाइड होगा तो 400 TGW token मिलने वाले हैं, जो कि 8000 token आपके टोटल स्टेक किए थे, जिसमें से माइनस होके 7600 token आपके बच जाएंगे। इसके अलावा फिर दूसरे महीने की बात करें तो फिर से 200 डॉलर के वैल्यू का ही token आपका अनस्टेक होना है। सपोज that price increase हो जाता है और 0.75 डॉलर हो जाता है, तो इसका डिवाइडेशन होकर दो सौ सतासठ token आपको मिलने वाले हैं, जो कि 7600 token में से माइनस होकर 7333 token आपका बचेगा। इसके अलावा दोस्तों तीसरे महीने की बात करें तो 200 डॉलर के डॉलर का token आपका अनस्टेक होना है। मान के चलिए प्राइस एक डॉलर हो जाता है तो आपको 200 token मिलने वाले हैं, तो जो कि आपका 7333 में से माइनस होकर 7133 token आपका बच जाएगा, जो कि स्टेकिंग में पड़ा रहेगा, जिस पर भी आपको बेनिफिट मिलने वाला है। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर चौथे महीने के अंदर 200 डॉलर के वैल्यू का फिर आपका अनस्टेक होगा, प्राइस इंक्रीज हो जाता है 1.25 डॉलर से, तो आपको 160 token मिलने वाले हैं, 6973 token आपका स्टेकिंग में बचेगा। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर ये पूरा कारवां चलेगा, 10 महीने तक का सारणी दिया गया है, लेकिन ये तब तक मिलेगा जब तक यहाँ पर आपका वैल्यू जीरो नहीं हो जाता। दोस्तों यहाँ पर ये बहुत अच्छा इनकम है क्योंकि यहाँ पर आपको हर महीने प्राइस इंक्रीज होता है सिस्टम का, तो हर महीने आपको दर ब दर और दिन ब दिन अच्छे से अच्छा इनकम मिलता जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर ये स्टेकिंग बोनस काम करने वाला है। दोस्तों वही बात करते हैं स्टेकिंग बोनस के टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों टर्म्स एंड कंडीशन यही है कि आपको जो भी स्टेकिंग बोनस है वो 100% स्टेकिंग बोनस और बाइंग स्लैब के अंदर जाएगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप किसी भी पैकेज से अपने स्लैब को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जब आप अपग्रेड करेंगे, यहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है कि आपने स्टार्टिंग में 100 डॉलर यूएसडीटी का पैकेज लिया, उसके बाद में आपके पास पैसा है तो 400 यूएसडीटी और लगा दिया, तो आप करंट स्लैब जो कि 500 यूएसडीटी वाला होगा उसके अंदर आ जाएंगे और यहाँ का बेनिफिट आपको मिलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अनस्टेक आपका हर वीक अकॉर्डिंग टू आपके मंथली token अनस्टेक लिमिट के अनुसार होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बाइंग और स्टेकिंग token तब तक मिलेगा जब तक आपका जीरो नहीं हो जाता और मिनिमम अनस्टेक आप 10 डॉलर का कर सकते हैं। वही बात करते हैं बूस्टर airdrop के बारे में। दोस्तों यहाँ पर इसे आप ध्यान से समझिएगा कि किस तरह से ये काम करने वाला है। यहाँ पर 100 डॉलर का अगर आप पैकेज लेते हैं तो 50 दिनों के अंदर अंदर आप अपनी डायरेक्ट टीम का दो token बाय करवा देते हैं, तो आपका जो स्टेकिंग लिमिट है यानी अनस्टेकिंग लिमिट है वो इंक्रीज 50% हो जाएगा। यानी अगर आप 6% वाली स्लैब के अंदर हैं तो आपका बढ़कर 9% हो जाएगा। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर इसका आप अनलिमिटेड बेनिफिट ले सकते हैं क्योंकि यहाँ पर डायरेक्ट टीम का 200% token बाय करवाना है। यानी आप अगर हज़ार डॉलर का अपना खुद का पैकेज है तो आपको हज़ार डॉलर का डायरेक्ट का बिजनेस होना ज़रूरी है, token खरीदा होना ज़रूरी है, तब जाके आप 50% अपनी अनस्टेक लिमिट को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं रेफरल बोनस के बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों जितने भी लोगों को आप रेफरल करते हैं वो जितना भी यहाँ पर token खरीदते हैं उसका 5% वन टाइम मिलेगा और जितनी बार भी वो फ्रेश बाइंग करेंगे उतनी बार मिलेगा और जब जब वो रीपर्चेज करेंगे तब तब भी मिलेगा। तो यहाँ पर अनलिमिटेड लोगों को लगाकर अनलिमिटेड यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। वही बात करते हैं स्ट्रक्चर airdrop के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर इसे आप ध्यान से समझिएगा कि किस तरह से ये इनकम मिलने वाली है। दोस्तों यहाँ पर आपका बाइंग token 30 डॉलर से लेकर एक सौ निन्यानवे डॉलर हुआ और आपको यहाँ पर 6% मिलेगा। ये किस तरह से, यानी यहाँ पर आपके डाउन में जितने भी टीम है, यहाँ पर कोई भी लेवल की काउंटिंग नहीं की गई है, जितने भी टीम है वो जितना भी स्टेकिंग बोनस ले रही है, उस स्टेकिंग बोनस का सिक्स परसेंट आपको मिलने वाला है। इसी तरह से 200 डॉलर से लेके चार सौ निन्यानवे डॉलर वाले पैकेज अगर आपने बाय किया है तो आपके डाउन में जितना भी टीम है वो जितना भी स्टेकिंग बोनस ले रही है उसका सात परसेंट मिलेगा। सपोज that आपकी टीम टोटल दस हज़ार डॉलर का स्टेकिंग बोनस ले रही है तो आपको दस हज़ार डॉलर का सात परसेंट मिलेगा, यानी सात सौ डॉलर का आपको token मिलेगा। इसी तरह से दोस्तों यहाँ पर बाकी आप देख सकते हैं कि किस तरह से इनकम मिलने वाला है। बात करते हैं टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में, तो जो कि आपको स्ट्रक्चर बोनस लेने के लिए दो डायरेक्ट token बायर की ज़रूरत है। स्ट्रक्चर बोनस आपको खुद के token जो बाय किया है जिस स्लैब के अंदर है उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। अगर आप 6% वाली के अंदर है तो 6% मिलेगा, 8%, 10%, 12%, जिस भी स्लैब के अंदर है उस स्लैब के अकॉर्डिंग आपको स्ट्रक्चर बोनस मिलने वाला है। हम आप 10% स्ट्रक्चर बोनस को स्लैब के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। मिनिमम स्ट्रक्चर airdrop आप 300 डॉलर का पर डे ले सकते हैं। वही बात कर लेते हैं airdrop रिवॉर्ड के बारे में, जो कि आपको काफी अच्छे तरीके से दिया जाएगा। तो ये airdrop रिवॉर्ड आपका यूएसडीटी वैल्यू के अंदर काउंट होगा, यानी यहाँ पर 1500 डॉलर लेफ्ट और 1500 डॉलर राइट का बिजनेस हो जाता है या फिर बाइंग हो जाता है, तो आपको डेढ़ डॉलर हर दिन मिलेगा और यहाँ पर airdrop लिमिट 11% रहेगा। अब ये 11% क्या है? स्ट्रक्चर airdrop और airdrop रिवॉर्ड को मिलाकर आपका 11% होगा, यानी यहाँ पर 1500 डॉलर का आपको विड्रॉल की लिमिट 11% हो जाती है, तो यहाँ से आप 11% को ले सकते हैं। वहीं बात करते हैं 5000 डॉलर यानी 3500 डॉलर का और बिजनेस हो जाता है यूएसडीटी के अंदर, तो आपका 5000 डॉलर वाली स्लैब में आएंगे और यहाँ पर 50 डॉलर आपको खुद का सेल्फ बाइंग करना है और यहाँ पर दोस्तों 5 डॉलर आप हर दिन ले सकते हैं और डेढ़ डॉलर जो आपको पहले मिल रहा था वो बंद हो जाएगा और आप 10% वाली airdrop लिमिट में आ जाते हैं। और यहाँ पर airdrop limit structure airdrop और airdrop रिवॉर्ड को मिलाकर बनाई गई है। पंद्रह हजार डॉलर लेफ्ट और राइट, तो आपको 150 डॉलर वाला पैकेज होना ज़रूरी है और यहाँ पर 15 डॉलर आपको हर दिन मिलेगा और यहाँ पर 9% वाली स्लैब के अंदर आ जाते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये 15 डॉलर सिर्फ दिखाने को है क्योंकि आपको मिलेगा ज़्यादा। यहाँ पर सिर्फ airdrop रिवॉर्ड से 15 डॉलर मिल रहा है, लेकिन स्ट्रक्चर airdrop से भी आपको 10 से 15 डॉलर आने वाला है। तो इस हिसाब से आप यहाँ पर 30 से 35 डॉलर हर दिन ले सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर इसी तरह से ये airdrop स्ट्रक्चर वाला काम वर्क करेगा। वही बात कर लेते हैं airdrop रिवॉर्ड की टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे airdrop रिवॉर्ड को बाय करने के लिए करंट लेफ्ट और राइट का स्ट्रक्चर बिजनेस यहाँ पर जो मेंशन दिया गया है चार्ट के अंदर वो मैच होना जरूरी है। यहाँ पर airdrop रिवॉर्ड को लेने के लिए कोई टाइम लिमिट नहीं है। स्ट्रक्चर बाइंग के अंदर आप जैसे ही नेक्स्ट रैंक या फिर हायर रैंक अचीव करते हैं तब आपका प्रीवियस रैंक बंद हो जाएगा और आपको नया बेनिफिट मिलना शुरू हो जाएगा। बात कर लेते हैं टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में। तो अगर कोई बायर अपने टोटल अमाउंट को अनस्टेक करता है तो उसको स्टेकिंग बोनस नहीं दिया जाएगा। वर्किंग airdrop डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा अकॉर्डिंग लिमिट के अनुसार, जो कि airdrop रिवॉर्ड और स्ट्रक्चर airdrop और airdrop रिवॉर्ड को यहाँ पर मिलाकर दिया गया है। मिनिमम विड्रॉल दस डॉलर रहेगा और दोस्तों यहाँ पर airdrop का क्लोजिंग हर दिन रहेगा और airdrop ओनली token के अंदर डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। TGW token यहाँ पर डायरेक्टली एक्सचेंज से बाय किया जा सकता है, जो कि आपकी चॉइस रहेगी। इसके अलावा यहाँ पर आप token को वॉलेट के अंदर जितना समय दिया गया उतना होल्ड करते हैं तो आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको एक डिस्क्लेमर भी दिया गया है कि डिजिटल एसेट या फिर क्रिप्टो एसेट होती है वो हाई मार्केट रिस्क पर और प्राइस वॉलेटिलिटी पे काम करती है, यानी प्राइस इसका ज़रूरी नहीं है कि इंक्रीज होगा, हो सकता है घट भी सकता है, ये टोटली पब्लिक सेक्टर पे काम करता है। तो दोस्तों यहाँ पर अनुमानित है कि इसका प्राइस इंक्रीज होगा और यहाँ से अच्छा इनकम कर सकते हैं। दोस्तों एक यूनिक कॉन्सेप्ट है, आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको पूरी डिटेल दे रहा हूँ। अगर आपको थोड़ा सा भी प्लान नहीं समझ में आया तो आप उनसे बातचीत कर सकते हैं। हम इसी जाके मिलते हैं नए वीडियो के साथ नए प्लान के में, तब तक सुखी रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए।